I will live around smash I come here अपिशी एक पर फिर से लेकर आगय cott alarming जानेंगे कि आज भ्त 150 पहले कारुबारे दिन किने बसार की साफे से खुलता हो नजर आ रहा है और उस पर हमारे जानगारगी क्या रहा है तो सबसे पहले हम यहाँ पर शुरुबात करेंगे नॉन एंगरी कमुनिटीज में गोल्ड और सिल्वर से यानि कि सोने और चांदी से तो जैसे कि हम देख रहे हैं कि सोना इस वक्त आपको बता दें कि सोने में हमने बीते कारवार ही सकता 1830 डॉलर के अभी उपर कारवार होते वे देखा था जो सोना था उसके अंदर एक सेफ है मन डिमान निकल के सामने आया थी वो थोड़ी छोटी अबदी के लेती लेकिन ठीक ठाक देखने को मिली थी और अब अमेरिका की तरफ से जो डेटा निकल के सामने आया है यूएस जॉब्स का तो उसमें निकल के सामने आया है कि जो यूएस जॉब्स हैं वो तब कम देखने को मिली है लेकिन जो इंकम है जो ग्रोथ होती है जौब्स की उसमें थोरी तेजी देखने को मिली है जिसकी वज़ा से हम देख रहे हैं कि सोने चांदी की कीम्तों में एक उठाफटक का महौल देखने को मिलाता यह से बात करें अगर कच्छे तेλ की तो कच्छे तेल में हम देख रहे हैं कि इस समय आज जो कच्छे तेल कारोबार करता है नज़र आ रहा है WTI 68 डालर पर 1.50 की गिरावट के साथ और Brand Crude और 71 डालर पर 1.50 की गिरावट के साथ कारोबार करता है नज़र आ रहे हैं हम देख रहे हैं कि आज हफते के पहले कारोवार दिन कच्चे तेल की कीमतों में एक लाल निशान के साथ कारोवार दर्च किया जार। आपको बता दें कि हाली में ओपेक की बैठों हुई थी जिसमें अब यह निड़ने निकल के सामने आए कि जो ओपेक है और उसके सहियों की देश है वो कच्चे तेल का उत्पादन बढ़ाएंगे प्रति दिन चार लाग बैरल का उत्पादन बढ़ाया जाया कर डिसमबर तक करें तो कॉपर आज अंतराश्टे वायदा वजार में आधे पीसत की गिरावड के साथ लाल निशान पर कारुबाग करता हुए नदर आ रहा है तो आज किस नौन एगरी कमुनिटी में क्या करके चलना सही रहेगा यह जान लगते हैं रूपा जी से बहुत-बहुत कि अमेरिका के अंधर जिस प्रीके के आफ्रे देखने को मिले हैं उसका एक इंपक्ट ग्रस होने और चानी की की तीमतों पर आता हुआ दिखाई दे रहा है इंटरनेशन मार्केट में अमेरिका में रोजगार की कमजोर डेटा आया है और डोलर भी कम होने के चलते गोल्ड के प्राइस में इंपक्ट आता हुआ दिखाई दे रहा है और अभी फिलाल उमीद की जा रही है कि और ज्यादा तेजी जो है गोल्ड गंदर यहां से बन सकती है क्योंकि जो चाइना से डेटा निकला है वो भी काफी निराश करने वाला है और उसने भी कमजोर डोलर उसके इंपक्ट भी का डोलर के उपर आता हुआ में दिखाई दिया है और जिसके चलते गोल को सपोर्ट मिला है और दूसरी तरफ प्रेडर डिजर मोनेटरी पॉलिसी ने भी अब साफ कर दिया है कि अभी फिलाल इंप्रस्ट में कोई भी ब्रोतरी नहीं की जाएगी तो यह सार कर दिखाई दे रही है और अब फिलाल इहां से सोना जो है मुझे लगता है कि एक बार रेंजबान हो सकता है 47,000 से लेकर 48,000 की रेंज में खारोमार करता दिखाई दे सकता है नीचे में इंटरे में अगर आज बजारों में थोड़ा सा प्रेशर आता भी है तो नीचे में 47 सकता है अधरवाइस 47,200 का इस फोड़ा कर इसमें बाइंग पिल पजिशिन भी नीचिक की जा सकती है जो कि उपर में 47,600 तक जा सकती है तो आप कह सकते कि आज इंटरे में 47,200 से 486,600 की जीज देखने को मिल सकती है वहीं अगर चांदी की बात करें तो चांदी में अभी ब इस फिसत की घरावड बंती भी नजरा जिये ता पो कच्छे तेल में क्या लगता है कच्छे तेल में क्या करके चलना सही रहेगा देखे तेल में इंकरडे में प्रेशर है और उपर इस तरो पर दबाव बन सकता है लेकिन अबी भी बागार पॉजिटीव है कुछ बहुत इस तेजी की तरफ जा सकता है तुकि आज इंटरनेशनल मार्केट के मेरा दबाव देख रहे हैं डवी कि आई उनसर डॉलर याई जो सप्ता डॉलर के उपर निकल लिया था वह दिखाई गिया है ब्रेंट भी सिस्ता है बता डॉलर से तो तुला थोड़ा गिरावत इस तो दॉलर के नवल चूट सकता है और वह हैं तो तो रहे हैं तो क्या लगता है आज बेसमेटर्स में चाहिए पना कर चलना से हिरहाएं का यह दिखाई दे रहा है फिलाल उपरी सतरों से आज बजार को पर और निकल के लेकिन अभी भी घिरावत महीं है, आप रॉफित बुकिंग आप कह सकते हैं कि देखने को मिल रही है, जिंक अभी भी पॉजिटीव है, निमुनियु के अंदर भी तेजी का ही रुजान बना हुआ है, और फिलाल मुझे लगता है, निकल भी तेजी की तरफ ही है, नीचे में अभी तो यह तो यह दो बात करीती है, हमने यहां पर नौन अगरी कमुनिटीज की